आने वाले दिनों में यूक्रेन में कुछ बड़ा होने वाला है और वो भी ऐसा जिसमें यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर Zelenskky को हटाया जा सकता है। और इसकी वजह रूस नहीं, बल्कि खुद America और ब्रिटेन जैसे सहयोगी देश होंगे। Zelenskky की सत्ता से विदाई के लिए अमेरिकी खुफिया एजेंसी सीआईए और ब्रिटेन की सीक्रेट सर्विस एमआई6 ने ब्रिटेन में पहले ही एक ऐसा चक्रव्यूह तैयार कर लिया है। एशिया टाइम्स में लॉरी जॉनसन ने इस बात का खुलासा किया है। उनके मुताबिक यूक्रेन में अगले साल मार्च 2024 में Zelenskky को राष्ट्रपति चुनाव कराने के लिए मजबूर किया जा सकता है और फिर चुनाव में उन्हें बदल दिया जाएगा। यदि वो सत्ता से नहीं हटते हैं तो किसी न किसी घटना में उलझाकर उनकी सत्ता से विदाई कर दी जाएगी। आपको बता दें कि इससे पहले भी America ने 2014 में यूक्रेन में नेतृत्व को बदला था। मौजूदा अमेरिकी विदेश विभाग की अवर सचिव विक्टोरिया नूलन का इस पूरे ऑपरेशन में हाथ था। उन्होंने उस वक्त यूक्रेन में अमेरिकी राजदूत जेफरी पायट के साथ एक रणनीति के तहत नेतृत्व को बदला था। इसको लेकर नूलैंड और जेफरी की एक फोन कॉल भी मीडिया में लीक हुई थी। इस कॉल में दोनों यूक्रेन के लिए एक स्वीकार्य राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के चयन पर बात कर रहे थे और इसके लिए उन्होंने तत्कालीन उपराष्ट्रपति joe biden और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जेक सुलिवन से मदद भी मांगी थी। और मौजूदा समय में भी ये तीन खिलाड़ी Zelenskky को सत्ता से हटाना चाहते हैं, क्योंकि अब Zelenskky को इतनी मदद देने के बाद भी युद्ध में America को जिसकी उम्मीद थी उस पर वो खरे नहीं उतरे हैं। Zelenskky एक ऐसे बच्चे की तरह व्यवहार कर रहे हैं जिसकी सारी जरूरतें पूरी की जा रही हैं, उसके बाद भी वो उनके लिए नाकाफी साबित हो रही हैं। और Zelenskky के इसी रवैये से America काफी नाराज है। इसके अलावा Zelenskky को हटाने का दूसरा कारण यह भी है कि America ने यूक्रेन की जवाबी कार्रवाई की जो योजना बनाई थी उसे Zelenskky ने नहीं माना, बल्कि उसके उलट जाते हुए उन्होंने कुछ ऐसे फैसले लिए जिसकी वजह से America नाराज हो गया। America चाहता था कि यूक्रेनी सेना क्रीमिया पर बढ़त बनाए, जिससे रूसी सेना बैकफुट पर आ जाए, और इसके लिए यूक्रेन की सबसे खूंखार ब्रिगेड को लगाया गया था, जिसने क्रीमिया ब्रिज पर दो बार हमला भी किया था। लेकिन Zelenskky ने इस योजना को आगे फॉलो नहीं किया। इसके अलावा Zelenskky की अपने जनरल जलूजनी और सिरस्की के साथ लड़ाई भी चल रही है। हालाँकि यूक्रेनी जनरल के साथ झगड़े के बीच Zelenskky अगले साल मार्च 2024 में राष्ट्रपति चुनाव कराने की बात से इनकार कर चुके हैं। उनका कहना है कि युद्ध के बीच चुनाव की बात करना बेईमानी होगी। Zelenskky ने अपनी जिद की वजह से बखमुत को दोबारा वापस लेने के लिए काउंटर ऑफेंसिव को रिन्यू करने का फैसला किया। इसके अलावा उन्होंने यूक्रेनी स्पेशल फोर्स के मुखिया को भी पद से हटा दिया और यही वजह है कि Zelenskky के ये फैसले America के गले की फांस बन गए हैं।
साथ ही यूक्रेनी जनता में ये बात घर कर रही है कि यूक्रेन युद्ध हार रहा है और Zelenskky की छवि को भी आम लोगों के बीच बट्टा लग रहा है। इसके अलावा America यूक्रेन को लेकर रूस के साथ समझौता चाहता है और ये समझौता उन बिंदुओं पर हो सकता है जो शायद Zelenskky को मंजूर ना हो। रूस का कहना है कि यह युद्ध तभी खत्म होगा जब पश्चिम यूक्रेन का साथ छोड़ देगा। हालांकि Zelenskky रूस के साथ किसी भी समझौते के खिलाफ हैं। Zelenskky का कहना है कि रूस बिना किसी शर्त के यूक्रेन से अपने सैनिक वापस बुलाए और इसे देखते हुए Zelenskky की मांग और nato के हित दोनों अलग-अलग होते जा रहे हैं और इस वजह से युद्ध का कोई समाधान निकलता हुआ नहीं दिख रहा है। और अगर कोई समझौता या डील नहीं होती है तो सैन्य रूप से यूक्रेन युद्ध हार सकता है, जिससे nato की निवारक क्षमताओं को ऐसा नुकसान पहुंचेगा जिसकी कभी भरपाई तक नहीं की जा सकती।